औरत भेड़िए के बच्चे को जन्म देकर मर जाती है। अब ये दूसरी औरत उस बच्चों को सड़क पर फेंक कर चली जाती है, लेकिन बच्चे की रोने की आवाज़ सुनकर वह फिर से उसको उठाकर घर लेकर आ जाती है। अब ये छोटा लड़का बड़ा हो चुका होता है, जिसमें एक साधारण मानवों की तरह सभी बातें होती है। एक दिन ये लड़का अपने गुड्डू दोस्त के साथ टॉय स्टोर में होता है, तभी अचानक रात हो जाती है और वह टॉय स्टोर बंद हो जाता है। दुर्भाग्यवश उस दिन अमावस्या की रात होती है। पूरा चाँद देखने के बाद में ये लड़का भेड़िए में बदल जाता है और अपने साथ वाले दोस्त को मार डालता है। अब आगे कुछ दिनों के बाद अमावस्या की रात होती है। ये लड़का और लड़की छत के ऊपर खेल रहे होते हैं, तभी अचानक लड़के का शरीर भेड़िए में बदलने लगता है और वह भेड़िया में बदल जाता है और लड़की के ऊपर हमला कर देता है कि तभी अचानक ये औरत भेड़िए को बंदूक से शूट कर देती है और उसको घर लेकर चली।